Hello guys, welcome back to another video, जहां पर को मैं राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में जो अमेजिंग मैच हुआ है ना उसके बारे में बात करने वाला हूं। अब अमेजिंग कह रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि यार ये जो मैच था बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग था, नहीं भाई उतना ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं था। आई मीन यार लास्ट मैच ही हमने 500 से ज्यादा रन वाला मैच देखा था, तो उसके कंपेरिजन में थोड़ा फीका जरूर था, लेकिन यहां पर को from a technical point of view मेरे ख्याल से यार मैच में बहुत अच्छी मतलब यार प्रोग्रेस हुई थी, खासकर मतलब यार राजस्थान रॉयल्स वालों की तरफ से, जिन्होंने मतलब यार अपनी टीम को जिस तरह से संभाला है ना, जिस तरह से ये लोग अपने प्लेयर्स को यूज कर रहे हैं, वो मतलब यार देखने लायक है। तो चलो इस मैच का रिव्यू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा, नए आए हो सब्सक्राइब कर देना, पुराने हो तो यार लाइक करने में कंजूसी मत करना। देखो भाई राजस्थान रॉयल्स वाले कल मतलब यार पहले बैटिंग करने आए थे और यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर दोनों एक बार फिर से ओपनिंग करने आए थे। अब बोलने के लिए तो मैंने इन दोनों को मतलब यार इस आईपीएल का सबसे बेहतरीन ओपनिंग पेयर कहा था, लेकिन जब से मैंने वो स्टेटमेंट दिया तब से ये दोनों मतलब यार कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं। यशस्वी जायसवाल जल्दी आउट हो गया, पांच रन बना के बहुत ही ज्यादा कमाल की बॉलिंग कराई थी मुकेश कुमार ने, जो बोल्ड मारा ना यार भाई, मतलब मुकेश कुमार की ये खासियत है, बताए वो बंदा विकेट ऐसे ही टाइप के लेता है। खैर मतलब यार लास्ट में पिटिया था वो अलग बात है, लेकिन खलील अहमद ने मतलब यार शुरुआत में बहुत ज्यादा कमाल की बॉलिंग कराई थी, बहुत ज्यादा किफायती बॉलिंग कराई थी, ये कहना मतलब यार ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि यार राजस्थान रॉयल्स का आप लोगों ने स्कोर देखा ही होगा भाई, मतलब पावर प्ले में इन लोगों ने ज्यादा रन नहीं बनाए, तीस से चालीस के बीच में बनाए थे मेरे ख्याल से, जो कि पावर प्ले में मतलब यार उतना अच्छा स्कोर माना नहीं जाता। और एक टाइम तो ऐसा लग रहा था शायद ये लोग एक सौ पचास बनाने के लिए भी मतलब यार बहुत ज्यादा स्ट्रगल करेंगे करके, लेकिन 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 इनके यहाँ एक शेर था जो बहुत टाइम से सोया हुआ था, उसका नाम था riyan parag. कल फाइनली वो बंदा जाग चुका है और जैसा कि इस आईपीएल के स्टार्ट होने से पहले मैंने आप लोगों से कहा था, जो मेरा एक्स फैक्टर है इस आईपीएल का वो है riyan parag, क्योंकि यार इतने साल हो गए ये बंदा चला नहीं है, एक बार तो मतलब यार ऐसा मौका आएगा जहां पर को मतलब यार ये बंदा अपनी छाप छोड़ के जाएगा। कल इस बंदे ने शुरुआत कर दिया, पहले मैच में भी शुरुआत की थी, लेकिन कल जो मतलब यार इस बंदे ने धागे खोले हैं ना anrich nortje के, भाई साहब यार। लेकिन उससे पहले सैमसन के बारे में बात कर लेते हैं। भाई देखो सैमसन का हर साल का एक ही सीन रहता है, पहले मैच में रन बनाओ, दूसरे मैच में रन नहीं बनाओ, इसी को इसकी इनकंसिस्टेंसी कहते हैं, बताए। और एग्जैक्टली भाई संजू सैमसन एक बार फिर से उसी रास्ते पे चल पड़ा है जहां पर को मतलब यार वो बंदा पहले मैच में रन बनाता है, फिर रन नहीं बनाता है, फिर रन बनाएगा, फिर रन नहीं बनाएगा, फिर ऐसे ही मतलब यार ट्रेंड आगे को बढ़ता जाता है। होपफुली यार जो संजू सैमसन है बैट के साथ कुछ अच्छा करे, वरना जो विकेट कीपर का स्पॉट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अभी मतलब यार खुला है ना, वहां पर को मेरे ख्याल से कोई दूसरा मतलब यार बाजी मार जाएगा। लेट्स सी मतलब यार आगे चल के ये बंदा कैसा परफॉर्म करता है। लेकिन जब इन लोगों के कल तीन विकेट गिर गए थे ना, उसके बाद एक सरप्राइजिंगली मतलब यार राजस्थान रॉयल्स वालों ने ऐश अन्ना को भेज दिया भाई, और ऐश अन्ना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जैसे मतलब यार सामने आपको पता ही है, वो मतलब यार यहां पर को परफॉर्म करके चले गए। मतलब एक बार बताओ तो किसी ने सोचा होगा कि यार जो ऐश अन्ना है मतलब यार कमाल के तीन छक्के मारेंगे, भाई वो जो छक्के थे ना वो फ्लूक भी नहीं था, प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट था यार, क्या कमाल के शॉट मारे थे। ऐश अन्ना हो गए, डीके हो गए, वर्ल्ड कप से पहले अपने आप को रिडीम कर रहे हैं। सरप्राइज हो गया यार भाई, मैं तो बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर मतलब ऐश अन्ना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपको दिख जाए। लेकिन जो भी हो कल इन्होंने मिडिल ऑर्डर में मतलब यार riyan parag का अच्छा साथ दिया। जब मतलब यार riyan parag थोड़ा टाइम ले रहा था वहां पर को यार ऐश अन्ना आए जिन्होंने मतलब यार छक्के मार के थोड़ा सा रन रेट को बढ़ाया। उसके बाद riyan parag ने कहा ऐश अन्ना अब आपका टाइम हो चुका है, अब मेरा टाइम है करके, और इस बंदे ने जो मतलब यार हिटिंग कर रखी है ना, मतलब यार आखिरी ओवर से पहले भी ये बंदा एग्जैक्टली मतलब यार वैसे ही हिट करते जा रहा था, लेकिन जो आखिरी ओवर में इस बंदे ने anrich nortje को पीटा ना भाई साहब, चौका चौका छक्का चौका, 25 रन का ओवर था मेरे ख्याल से वो। तो Riyan Parag is finally back guys. तो आप लोगों को अपना जो अपॉलोजी लेटर है उसमें मतलब यार डेफिनेटली साइन कर लेना चाहिए, because ये बंदा बहुत ही गंदा वाला ट्रोल हुआ था, लेकिन अब ये बंदा मतलब यार रन बनाने लग गया है। तो राजस्थान रॉयल्स के लिए बहुत ही अच्छी चीज है, because ये जो बंदा है ना इनका एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पता है लास्ट ईयर भी इनकी जो बैटिंग थी ना वो स्ट्रगल इसीलिए कर रही थी बिकॉज ये बंदा मतलब यार रन नहीं बना रहा था, बाकी तो सारे के सारे कर ही रहे थे। आज भी देख लो मतलब यार ऐश अन्ना को इतने ऊपर भेज दिया था इन लोगों ने। अगर मतलब यार ऐश अन्ना वाला जो एक्सपेरिमेंट है वो फेल हो जाता और riyan parag रन नहीं बनाता, ये लोग दिक्कत में आ जाते। लेकिन डिफरेंस क्या था, riyan parag की इनिंग्स थी। मेरे ख्याल से ये जो बंदा है ना राजस्थान के लिए एक चाबी होने वाला है इस साल। लेट्स सी ये बंदा कैसी बल्लेबाजी करता है, लेकिन कल तो इस बंदे ने बहुत ही ज्यादा कमाल की बल्लेबाजी की है, जिसकी वजह से जो राजस्थान रॉयल्स थी उसने 185 रन बनाए भाई। एक टाइम 150 नहीं लग रहा था, उसके बाद 185 बना गए। और दिल्ली कैपिटल्स की बॉलिंग के बारे में क्या बात करूं सोच रहा हूं, अक्षर और खलील अहमद के अलावा कोई भी मतलब यार यहां पर को अच्छा बॉलर नहीं था, बाकी सबने रन पिटाए। शुरुआत में मुकेश कुमार अच्छी बॉलिंग करा था, आखिरी में पिट गया, 49 रन इस बंदे ने भी दिए। नॉर्थ ने तो आखिरी ओवर में ही 25-26 रन खा दिए थे। कुलदीप यादव भी थोड़ा एक्सपेंसिव साइड में था, 40 से 41 रन इस बंदे ने भी दे रखे हैं। लेकिन उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स वाले बैटिंग करने आए और सही बताऊं इनकी जो बैटिंग लाइनअप है ना उसको देख के मुझे गुस्सा आ रहा है, बिकॉज यार पृथ्वी शॉ का नामो निशान नहीं है भाई। पता नहीं रिकी पॉन्टिंग क्या सोच रहे हैं भाई। रिकी पॉन्टिंग यार डेविड वार्नर और मिचेल मार्श के साथ ओपनिंग क्यों कर रहे हैं भाई? मेरे ख्याल से तो यार पृथ्वी शॉ को यहां पर को होना ही पड़ेगा, बिकॉज यार इनके जो दो बेस्ट बैट्समैन है ना वो ओपनिंग करने आ रहे हैं, इनको तोड़ो भाई, नंबर तीन पे भेजो मिचेल मार्श को, ओपनिंग कराओ पृथ्वी शॉ के साथ। अगर ऐसा करते हैं ना मेरे ख्याल से इनकी बैटिंग थोड़ी इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। बताए डेविड वार्नर ने कल अच्छा खेला, 34 बॉल्स में 49 रन बनाए। मिचेल मार्श भी मतलब यार 12 बॉलों में 23 रन बना के गया। पावर प्ले में मैं बोलूंगा कि यार इन लोगों ने 60 रन बना लिए थे, तो यार सब चीज अच्छा गया था इनका। लेकिन फिर भी मैं कहना चाहूंगा भाई पृथ्वी शॉ को लेके आओ, बिकॉज उसके बाद इनकी जो बैटिंग है ना वहां पर को इनका रियल स्ट्रगल स्टार्ट होता है, जहां पर को मतलब यार रिकी भुई है। अब रिकी भुई को इतने ऊपर क्यों भेजा मुझे ये भी समझ में नहीं आया। ये बंदा मेरे ख्याल से यार स्पिन के खिलाफ बहुत अच्छा वाला बल्लेबाज है, इसको मतलब यार पेसर्स के खिलाफ डाल दिया। नांद्रे बर्गर ने क्या कमाल का इस बंदे का विकेट लिया भाई। मेरे ख्याल से मैनेजमेंट यहां पर को बहुत ज्यादा बेकार है, उन लोगों को शायद पता नहीं है कि यार किस प्लेयर की क्या मतलब यार वीकनेस है, किस प्लेयर की क्या स्ट्रेंथ है, क्योंकि रिकी भुई को जो पेसर्स के सामने डाल दिया ना वो मेरे ख्याल से यार आइडियल ऑप्शन नहीं था। जैसे सीएसके मतलब यार शिवम दुबे को यूज करती है वैसे इसको भी यूज किया जा सकता था, बट भाई मतलब यार इनके मैनेजमेंट को कुछ पता ही नहीं था। तो यहां पर को मतलब यार इनका एक बार ओपनिंग प्लेयर आउट हुआ तो फिर मतलब यार रिकी भुई भी जल्दी निकल गया। ऋषभ पंत आया, 26 बॉल में 28 रन बना के गया। ट्रिस्टन स्टब्स मिडिल ऑर्डर में एकमात्र ऐसा बैट्समैन था जिसने थोड़ा स्ट्रगल दिखाया, 23 बॉल में इस बंदे ने 44 रन बनाए, लेकिन क्या फायदा भाई, आखिरी में तो आवेश खान को तुम लोग मार नहीं पाए। अभिषेक पोरल जल्दी आउट हो गया, अक्षर पटेल 13 बॉलों में 15 रन बना रहा है। अब यहां पर को मैं मतलब यार राजस्थान रॉयल्स की बॉलिंग के बारे में ज्यादा बात करना चाहता हूं, बिकॉज देखो ट्रेंट बोल्ट हो गया या फिर नांद्रे बर्गर हो गया, इन दोनों के रूप में राजस्थान रॉयल्स के पास बहुत ही कमाल के पावर प्ले वाले बॉलर है। रविचंद्रन अश्विन ने मिडिल ओवर में अच्छी बॉलिंग कराई, तीन ओवर में तीस रन दिए। युजवेंद्र चहल ने मिडिल ओवर में अच्छी बॉलिंग कराई, तीन ओवर में उन्नीस रन दिए और मतलब यार दो विकेट भी लेके गया था। लेकिन भाई संदीप शर्मा डेथ में यार भाई क्या कमाल की बॉलिंग करा रहा है। खैर मतलब यार नाइनटीन ओवर की पहली दो बॉल्स में ये बंदा भी पिट गया था, लेकिन उसके बाद अपने आप को मतलब यार इस बंदे ने बहुत ही अच्छे तरीके से बैलेंस किया और भाई वापसी की। लेकिन जो आखिरी ओवर था यहां पर को मैं कहूंगा कि यार राजस्थान रॉयल्स वालों का तुक्का लग गया भाई। आवेश खान को आखिरी ओवर देना भाई, अगर मैं होता ना भाई, मैं या तो मतलब यार ट्रेंट बोल्ट के साथ जाता या तो यार नांद्रे बर्गर के साथ जाता, आवेश खान के साथ तो डेफिनेटली नहीं जाता। ये बंदा भले ही कितनी अच्छी बॉलिंग करा दे, लेकिन मुझे मतलब यार आखिरी ओवर में इस बंदे पे भरोसा नहीं है। ऑल्दो मैं कहना चाहूंगा कल बंदे ने बहुत ही ज्यादा कमाल की बॉलिंग कराई, एक भी बाउंड्री नहीं दे रही है। पहले मैच में भी शायद ऐसा ही था, डेथ में बॉलिंग कराने आया, वहां पर कोई एक भी बाउंड्री नहीं दी, और सेकंड मैच में भी एग्जैक्टली यही किया। तो आवेश खान की इन दोनों मैचेस में बहुत ज्यादा तारीफ होनी चाहिए, लेकिन अगर बहुत ही ज्यादा प्रेशर वाली सिचुएशन है ना, मैं तो मतलब यार इस बंदे पे उतना ज्यादा भरोसा नहीं दिखाना चाहूंगा। देखते हैं मतलब यार ये जो एक्सपेरिमेंट है कितने टाइम तक काम करता है। मैं तो बोल रहा हूं भाई अपने बेस्ट बॉलर से करवाओ डेथ बॉलिंग में भाई, आवेश खान के भरोसे मत रहो। अभी भी ये जो कल जीत रखे है ना, मैं मान के चल रहा हूं कि यार ये मतलब वन टाइम ऑफ है या फिर टू टाइम ऑफ है। देखते हैं कितने टाइम तक ये चीज काम करता है, कब मतलब यार आवेश खान अपने मतलब यार पुराने सेल्फ में आता है, लेट्स सी. लेकिन कल मतलब यार राजस्थान रॉयल्स वाले जीत चुके हैं। आई थिंक इनकी टीम परफेक्टली बैलेंस टाइप की है यार। अगर इनके सारे प्लेयर्स ऐसे ही मतलब यार क्लिक करते रहे, जो कि मतलब यार हर मैच में तो डेफिनेटली नहीं करने वाले हैं, तब देखने में मजा आएगा जब मतलब यार आवेश खान की बॉलिंग उतनी खास नहीं होगी, तब देखने में मजा आएगा जब इनका मिडिल ऑर्डर मतलब यार उतना कुछ खास परफॉर्म नहीं करेगा। बिकॉज इस टीम की जो स्ट्रेंथ है ना वो किसी एक प्लेयर पे नहीं है, बताया पूरी मतलब यार जो स्ट्रेंथ है टीम में बटी हुई है, सारे के सारे जो प्लेयर्स है मतलब यार अपना अपना परफॉर्मेंस दे रहे हैं। लेट्स सी ये लोग कैसा परफॉर्म करते हैं। तो यार आज का रिव्यू बस इतना ही है, होपफुली आपको पसंद आया होगा। और हाँ भाई, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो कमेंट सेक्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर कुछ जाके ज्वाइन कर सकते हो। मीम देता हूं, अपडेट देता हूं, बहुत सारा डिस्कशन भी हम लोग करते हैं। जाओ भाई अभी ज्वाइन करो मेरे भाई।